Hello everyone, welcome to my channel Labhi blog. मैं वीडियोज़ बनाती हूँ फैशन पे, डिजाइनिंग पे, स्टाइलिंग पे एंड ड्रेसिंग पे। बट आज का जो वीडियो मैंने बनाया है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। ये इस उन लोगों के लिए है, उन लोगों के लिए है, ये एक्चुअली एक मोटिवेशनल वीडियो है जो ये सोच रहे हैं कि मैं यूट्यूब पर चैनल बनाऊं या ना बनाऊं। वो ये सोचकर अक्सर अपना चैनल नहीं बनाते हैं कि अगर मेरे सब्सक्राइबर नहीं बढ़े तो, मेरे सब्सक्राइबर कंप्लीट ही नहीं हुए तो, लोगों ने मेरी वीडियो पसंद की ही नहीं तो, मेरा वॉच टाइम कंप्लीट नहीं हुआ तो, तो क्या होगा। आप मुझे एक बात बताइए, आपको पता है आपके साथ कल क्या होगा? नहीं ना। सभी लोग जानते हैं कि किसी को नहीं पता उनके साथ कल क्या होने वाला है। तो एक साल बाद क्या होने वाला है ये सोचकर अगर आप आज ही काम करना बंद कर देंगे तो ये तो अच्छी बात नहीं हुई। मैं आपके सामने कुछ फैक्ट्स रखूंगी जो आपको ये डिसीजन लेने में हेल्प करेंगे कि आपको यूट्यूब पर चैनल बनाना चाहिए या नहीं। मैं आपसे एकदम ये नहीं बोलूँगी कि आप आकर यूट्यूब पर चैनल बनाइए, बस मैं कुछ अपनी बातें आपके सामने रखती हूँ। अगर उन बातों को सुनकर आपको डिसीजन लेने में हेल्प होती है तो ये अच्छ-, तो ये अच्छा होगा कि आप उन फैक्ट्स को सोचकर अपना डिसीजन खुद ही ले पाएंगे। पहली बात यह है कि जब आप यूट्यूब पर चैनल बनाते हैं तो आपकी सोशल लाइफ बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव हो जाती है। आप बोलेंगे वो कैसे इम्प्रूव हो जाती है? सोचिए आपने अगर कुकिंग से रिलेटेड चैनल यूट्यूब पर बनाया है तो जब आप कॉलेज में होंगी या स्कूल टाइम में होंगी तो आप याद करेंगी यार एक्चुअली मेरी वो फ्रेंड थी जो कुकिंग में बहुत ही अच्छी थी, क्यों ना मैं उससे कांटेक्ट करूं, उससे मुझे कुछ आइडियाज़ मिलेंगे या वो मेरी हेल्प कर पाएगी। तो हुई ना आपकी सोशल लाइफ इम्प्रूव। आप कहीं ना कहीं से नंबर लेके उससे कांटेक्ट करेंगी ही ज़रूर। और दूसरी जो चीज़ है वो क्या होता है यूट्यूब पर चैनल बनाने के बनाने के बाद, वो मोस्टली लेडीज़ के लिए है, उनका ना थोड़ा सा मेकओवर हो जाता है। वो कैसे होता है? लेडीज़ के लिए ना सबसे पहले फैमिली होती है, वो सबसे पहले अपने बच्चों पे ध्यान देती हैं, उसके बाद अपने हस्बैंड पर ध्यान देती हैं और ये करते करते इतनी टायर्ड हो जाती हैं कि खुद पर ध्यान देना ही भूल जाती हैं। पर आप सोचिए अगर आप यूट्यूब पर आएंगी, आप अपनी वीडियो बनाएंगी तो आप थोड़ा बहुत ध्यान अपने आप पर भी देना शुरू कर देंगी। और तीसरी जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है ये कि अगर आप यूट्यूब पर चैनल बनाती हैं तो बहुत से लोग होते हैं ना जिन्हें कैमरा फेस करने में प्रॉब्लम होती है, एक फोबिया टाइप का होता है कि नहीं नहीं हम कैमरा फेस नहीं कर पाते, हमारे एक्सप्रेशन ही बदल जाते हैं, वो चीज़ भी थोड़ी सी इम्प्रूव होगी। तो मुझे लगता है कि मैंने जो फैक्ट रखे हैं वो आपकी इस बात में ज़रूर थोड़ी बहुत हेल्प करेंगे कि आप अपना डिसीजन ले पाएँ कि आपको यूट्यूब पर आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, आपको चैनल बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। अगर ये वीडियो आपको आपका डिसीजन लेने में हेल्प कर रही है या आपकी किसी की आपकी किसी फ्रेंड्स को हेल्प कर सकती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने उन फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, bye bye.